हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सभी का उत्रखंड पोस्ट पर उत्रखंड से जुड़ी हर खबर सबसे पहले उत्रखंड पोस्ट पर साथ ही उत्रखंड से जुड़े रोचक वीडियो देखने के लिए आधी सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें उत्रखण में चारधाम यात्रा पर मौसम की मार देखने को मिल रही है हजारों की संख्या में हर रोज दर्शन के लिए पहुँच रहे चारधाम यात्रियों के रास्ते में बारिश बड़ी रुकावट बन रही है बदरिनाट से लोटते हुए जोशिमट से पहले बारिश होने से पेड़ तूटने लगा जिससे कई किलोमेटर का लंबा चाम लग गया इसके बाद क्रेन के जर्ये पेड़ और पत्थर हटाने का काम शुरू हुआ लेकिन इस दोरान कई किलोमेटर तक गाड़ियों की कतार लग गई आपको बता दे कि मौसम विभाग ने अगले तीन दिन बारिश की संभावना जटाई है ऐसे मैं आने वाले दिनों में भी चारधाम यात्रियों को यात्रा के दोरान मुश्किले हो सकती है वहीं राना चट्टी के पास शुक्रवार की सुबा बंद यमनोत्री राजमार का स्थाई रूप से बड़े वहनों के लिए खोल दिया गया इसके बाद जान की चट्टी की और 80 बसों में सवार 3000 से अधिक यात्री 32 गंटे बाद वहां से वापसी कर सके हालकि से आना चट्टी से जान की चट्टी की और बड़े वहनों की आवजाही को फिलहाल पुलिस ने रुका है केवल छोटे वहनों और शटल सेवा के जरिये ही तीरत यात्रियों को जान की चट्टी भीजा जा रहा है बता दें कि राना चट्टी में बीतर चार जिनों से मार्ग बार बार अवरुद्ध हो रहा है उत्रकंट से जूड़ी ऐसे ही रोचक वीडियो और खबरे सबसे पहले पाने के लिए आज ही सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें